Hello friends, welcome to Info Trade ITI classes. जैसा कि मैंने एक नोटिफिकेशन बनाया था कि Uttarakhand Instructor की वैकेंसी बहुत जल्द आने वाली है, क्योंकि उन्होंने कैलेंडर अपना जारी कर दिया था। कल 16 थी, कल इसका फाइनली नोटिफिकेशन आउट हो चुका है। कितनी रिक्वायरमेंट है, क्या फिटर की रिक्वायरमेंट है, क्या वेल्डर की है, तो आप खुद ही अभी यहाँ पे नोटिफिकेशन में रीड करूँगा। जो भी इंपॉर्टेंट हाईलाइटेड पॉइंट होगा नोटिफिकेशन रिलेटेड मैं आपको बताऊँगा। क्वालिफिकेशन क्या है, क्या सर Instructor में, Uttarakhand Instructor में आपका एक्सपीरियंस मांगा है कि नहीं मांगा है, तो सारा कुछ नोटिफिकेशन एक बार रीड करते हैं। क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, कब इसकी डेट स्टार्ट होने वाली है, कब से इसके फॉर्म भरे जाने हैं, क्या syllabus रहने वाला है, तो सब कुछ आप इस नोटिफिकेशन में डिस्कशन करेंगे। उससे पहले उससे पहले मैं आप ऑलरेडी हमारे जो बैचेस चल रहे हैं, जो है वो आपकी बिहार Instructor की अनुदेशक की बात करें, चाहे आपको Uttarakhand अनुदेशक की बात करें या Uttarakhand Instructor की बात करें, तो ऑलरेडी हमारे बैचेस चल रहे हैं, चाहे वो फिटर, मशीनिस्ट, टर्नर, वेल्डर या इलेक्ट्रीशियन वाले बच्चे हों, तो ऑलरेडी हमारे बैच यहाँ पे लाइव चल रहे हैं। चाहे वो ट्रेड थ्योरी की बात करूँ, चाहे आपके A L P, A L P की बात करूँ, चाहे Instructor classes की बात करूँ, सारे प्रॉपर तरीके से यहाँ पे क्लासेस हमारी ऑलरेडी प्रोवाइड कराई जा रही है। तो जाके आप क्लास का आनंद उठा सकते हैं और अपनी प्रिपरेशन को और थोड़ा सा बूस्ट कर सकते हैं, जिससे कि आने वाले टाइम पे आप इस जो आपकी निकली है जॉब, इसमें आप एक अच्छे नंबर और एक मेरिट में आ जाओ, जिससे कि आप अपने घर और माता-पिता का अपना सपना पूरा कर सको। ठीक है, चलो नोटिफिकेशन एक बार रीड करते हैं। नोटिफिकेशन में क्या आया है, कुछ इंपॉर्टेंट हाईलाइटेड पॉइंट्स हैं, तो उसको हम <clears throat> जिक्र करते हैं कि क्या क्वालिफिकेशन रहने वाली है, क्या इसका एग्जाम डेट है, कब तक होगा, कब तक फॉर्म फिल किए जाएँगे, इसके बारे में बताते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा जूम करना चाहता हूँ जिससे कि आपको क्लियर दिखे। उत्तराखंड अधिसेवन चयन आयोग, जो कि आपको S S C U K dot G O G dot in government पे इनका आपका नोटिफिकेशन आउट हुआ है। आ, चयन हेतु विज्ञापन उत्तराखंड अधिशयन सेवा चयन आयोग द्वारा समूह जी सीधी भर्ती माध्यम और प्रशिक्षण एवं सहयोजन निदेशालय Uttarakhand अंतर्गत राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण मतलब कि ITI अनुदेशक के लिए आपका रिक्त पदों की भर्ती निकाली गई है। ठीक है, तो ऑनलाइन आवेदन क्या रहने वाला है, एक बार नोटिफिकेशन यहाँ पे मैं पढ़ता हूँ। ऑनलाइन आवेदन, ऑनलाइन जो आपका प्रारंभ तिथि है वो होने वाली है 25 फरवरी से स्टार्ट होने वाला है। ठीक है, नोटिफिकेशन जो आपका विज्ञापन 16 फरवरी से आपका आउट हुआ था। ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि लास्ट डेट कब है आपका 16 मार्च 2024 को होने वाला है। ऑनलाइन आवेदन पत्र में संशोधन अगर कोई भी आपका करेक्शन करना हो तो आपको 20 मार्च से लेकर 22 मार्च तक दिया जा रहा है। लिखित प्रतियोगी परीक्षा ये आपका कब होने वाली है, क्योंकि एग्जाम डेट मोस्ट इंपॉर्टेंट में होता है कि नोटिफिकेशन आउट हो चुका है, सर एग्जाम डेट कितना टाइम है, तो आपको यहाँ पे दिख रहा है ना जून 2024 को होने वाला है। तो अभी फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, तो मैं आपको मोटा मोटा मान लो कि आपसे पास चार साढ़े चार महीने हैं। ठीक है, मान लो मोटा मोटा चार महीने हैं आपके पास, तो चार महीने में आपको इस syllabus को कंप्लीट करना है, जो भी इनका syllabus होगा। अगर नोटिफिकेशन में है तो अभी मैं रीड करके बता दूँगा। बाकी ऑल हाईलाइटेड पॉइंट्स क्या हैं यहाँ पे थोड़ा सा देख लेते हैं यहाँ पे, जो कि आपके <clears throat> क्योंकि नोटिफिकेशन बहुत ही बड़ा है। देखो यहाँ पे ये है अनुदेशक विद्युत का, क्योंकि डिग्री डिग्री डिप्लोमा डिग्री धारकों के लिए होगा, ठीक है। हम बात करते हैं सीधा आईटीआई वालों पे। आईटीआई वालों पे चलते हैं, नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट, यहाँ पे हमें हम बात करते हैं, थोड़ा सा आइए, थोड़ा जूम करते हैं थोड़ा सा इसको। हाँ हाँ यहाँ पे ये हम्म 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 हाँ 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 रुको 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 रुको, चलो थोड़ा सा और जूम आने जाने दो, क्योंकि नोटिफिकेशन काफ़ी बड़ा है, तो एक बार हम देख लेते हैं तो ये नोटिफिकेशन में क्या क्या मांग रखा है। हाँ देखो यहाँ पे ध्यान से देखो, मैं फिटर की बात करूंगा, फिटर अनुदेशक फिटर, देखो पद नाम आपको दे रखा है, यहाँ पे आपको पद कोड है, आपका कोड ये, this code ये है, आपका विभाग का नाम दो, प्रशिक्षण एवं सेवा निदेशालय Uttarakhand. आपको कैटेगरी वाइज वैकेंसी निकली है, टोटल अगर योग पूछो तो चालीस वैकेंसी निकली है, अदर अदर कैटेगरी वाइज है तो अपनी कैटेगरी में जितनी भी वैकेंसी निकली है एक बार अच्छे से रीड कर लेना। और देखते हैं इसका क्वालिफिकेशन क्या रहने वाला है, ध्यान से हम देखते हैं। हाँ, नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट ये आपका, हाँ ये भी है, ठीक है। और आइए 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 यहाँ पे, तो यहाँ पे थोड़ा सा मैं जूम आउट करना चाहता हूँ, ध्यान से देखना। यहाँ पे जो अनिवार्य तकनीकी आपका जो आपका क्वालिफिकेशन मांगा है, All India Council for National, मतलब एनसीवीटी से आपका क्या होना चाहिए, university and grade communication UG मान्यता प्राप्त कॉलेज से विश्वविद्यालय मैकेनिकल इंजीनियरिंग, मतलब ये डिप्लोमा वालों के लिए है, ठीक है। फिर आपसे लिखा है यहाँ पे, हम सीधा आईटीआई वाले बात करते हैं, यहाँ पे ध्यान से देखो, संबंधित क्षेत्र से तीन वर्ष का, मतलब कि आपके पास आईटीआई तो होना चाहिए, आईटीआई के साथ साथ आपको कितना, हाँ यहाँ पे करते हैं, ठीक है, संबंधित क्षेत्र से तीन वर्ष का अनुभव के साथ साथ फिटर व्यवसाय से नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट, जिसको बोलते हैं एनसीवीटी या नेशनल अप्रेंटिस सर्टिफिकेट का उत्तीर्ण होना होना चाहिए। डीजीटी जो आपका अंतर्गत किसी भी प्रकार के राष्ट्रीय शिल्प प्रशिक्षण प्रमाण पत्र मतलब एनसीवीटी द्वारा प्राप्त होना चाहिए। कहने का तात्पर्य ये हुआ कि अगर आप आईटीआई हो, देखो अगर आपके पास डिग्री है तो आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। अगर आपके पास डिप्लोमा है तो आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए रिलेटेड फील्ड में, जैसे टीचिंग में, ठीक है। कहीं कहीं तो इंडस्ट्री में लग जाता है। अगर आपके पास आईटीआई है, आईटीआई आपने कर रखा है तो आपको पास तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, तभी आप ये फॉर्म को फिल कर सकते हो। वही चीज़ ये मैंने आपको बताया, ठीक है। आगे ये नोटिफिकेशन थोड़ा सा और देखते हैं रीड करके। हाँ, यहाँ पे देखो डिप्लोमा, यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक्स वालों की बच्चे भर्ती निकल रखी है, तो इनका भी देख लेना, ठीक है, क्योंकि नोटिफिकेशन का, काफ़ी है। तो मैं सभी के लिए क्वालिफिकेशन I think जो आईटीआई वाले बच्चे हैं सभी के लिए क्वालिफिकेशन सेम रहने वाली है, क्योंकि आपके पास आईटीआई होना चाहिए और प्लस प्लस आपके पास सी आई सी I T S भी होना चाहिए और तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। तो वही चीज़ आपसे बता रखा है। यहाँ पे वेल्डर वालों के लिए भी देखो भर्ती आई है, उन्नीस टोटल वैकेंसी यहाँ पे, तो वेल्डर वालों के लिए भी क्वालिफिकेशन वही मांग रखा है जो कि मैंने आपको बताया है यहाँ पे कि आपके पास हाँ आईटीआई प्लस आपके पास सीआईटीएस और प्लस तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, तभी ये फॉर्म को फिल कर सकते हो, ठीक है। और देखते हैं नोटिफिकेशन में इनका, अगर इन्होंने क्वालिफाई मतलब कि दे रखा होगा क्वालिफिकेशंस बोले तो दे, तो क्वालिफिकेशन तो दे रखा है, ठीक है।
आपका एग्ज़ाम का पैटर्न कुछ दे रखा होगा तो मैं उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कशन कर देता हूँ, ठीक है, क्योंकि काफ़ी लंबा है तो एक बार मैं नोटिफिकेशन पिन करा दूँगा, कमेंट बॉक्स में जाके आप देख लेना, एडिट कर लेना, तभी इस फॉर्म को फॉर्म फिल करना, ठीक है, क्योंकि अलग अलग ट्रेड से अलग अलग भर्ती आई हैं। तो मैं सीधा सीधा यहाँ पर नीचे चलता हूँ। अगर कोई भी नोटिफिकेशन मतलब कि कोई भी इंपॉर्टेंट हाईलाइटेड पॉइंट है तो मैं आपको जिक्र कर लूँगा, क्योंकि हर एक ट्रेड की निकली है, क्योंकि आईटीआई में बहुत सारी ट्रेड होती हैं, तो मैं मेनली फोकस सब पे नहीं करूँगा, नहीं तो वीडियो बहुत लेंदी बन जाएगी। तो मैंने आपको फिटर का बता दिया है, ठीक है। और यहाँ पे देखो इसका नोटिफिकेशन में आरक्षण में छूट छूट भी मिलती है, तो एक बार इसको भी देख लेना, ठीक है, क्योंकि हाँ <clears throat> अभ्यर्थियों द्वारा लिखित शुल्क जमा करने की आ, करना है तो अगर आपके अनरिजर्व कैटेगरी है तो तीन सौ रुपये लगने वाले हैं, अगर एस सी एस टी है या ई डब्ल्यू एस है तो आपसे एक सौ पचास रुपये लगने वाले हैं, ठीक है। अगर दिव्यांग है तो आपके एक सौ पचास, अगर अनाथ है तो आपका कुछ नहीं लगने वाला है, ठीक है। तो ये चीज़ फॉर्म भरने सब इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, तो ये हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं है, मगर आपके लिए है, क्योंकि आप जब फॉर्म को फिल करना है तो इनके जो नोटिफिकेशन है अच्छे से रीड कर लेना, ठीक है। चलो और देखते हैं कुछ और हाईलाइटेड पॉइंट है। आ, हाँ हाँ <clears throat> रुको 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 रुको, हम्म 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 हम्म। चलिए ठीक है, तो इसका मैं syllabus का वीडियो, क्योंकि अगर इसमें syllabus दे भी रखा होगा तो आपको समझ में नहीं आएगा, तो नोटिफिकेशन एक बार रीड करना। बाकी इसका जो syllabus का वीडियो है मैं अलग से बना दूंगा कि फिटर, मशीनिस्ट, टर्नर या इलेक्ट्रीशियन में क्या-क्या इसका syllabus रहने वाला है, एग्जाम पैटर्न, क्योंकि जब तक आप एग्जाम पैटर्न नहीं समझोगे तो आपको समझ में नहीं आएगा कि कैसे हमने इसको कंप्लीट करना है इस कोर्स को। तो मैं जो भी हाईलाइटेड पॉइंट था मैंने आपको जिक्र कर दिया। बाकी आप बैच से जुड़ना चाहते हो तो मैं आपको क्या बताऊं, सीधा आप यहाँ पे आ जाइए। आप जैसे ही आप इस कोर्स मतलब Info Trade एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे आपको प्ले स्टोर से, तो यहाँ पे देखो instructor का कॉल चलता रहेगा, ठीक है। ITI instructor select करना है टाइप, तो यहाँ पे देखो बिहार instructor का काफ़ी बच्चे इन्वॉल्व हैं, यहाँ भी बच्चे काफ़ी इन्वॉल्व हैं जो कि कोर्स ऑलरेडी परचेज करके अपनी तैयारी कर रहे हैं। अभी भी आपके पास चार महीने हैं, तो आप अपने प्रिपरेशन को और थोड़ा सा बूस्ट कर दीजिए, जिससे कि चार महीने में एक बहुत ही अच्छी रिस्पेक्टेड जॉब होती है instructor की। तो भाई बल्ले बल्ले, और ITI के क्षेत्र में सबसे अच्छी सैलरी इसी instructor की फील्ड में होती है, ठीक है। तो चलते हैं, बाय बाय। जैसा भी कोई भी नोटिफिकेशन आता है आपको उत्तरा-, Uttarakhand instructor के रिलेटेड, तो आपको इन्फॉर्मेशन कर दिया जाएगा। बहुत ही जल्द इसकी मैं एक और वीडियो लाऊंगा जहां पे मैं आपको syllabus के बारे में डिस्कशन करूंगा कि syllabus क्या रहने वाला था, पिछले साल क्या आया था और अभी क्या आया है, ठीक है। तो बाय बाय सभी को, नमस्कार।